बहुत ज़्यादा संघर्स है आपके लाइफ में जी माँ आपका संघर्स काफी बड़ा चल रहा है बेटे अधिक मेहनत करने के बाद भी आपको सफलता प्राप्त नहीं हो रही और आपका जो सुभाव है परिवार से सामाज से बड़ा मिलन सार स्वभाव है और जन सेवा के लिए आप आधी रात को भी खड़े रहते हैं बेटे माँ जन सेवा करने के बाद भी पुश्मी पताता हो चो मेरी बाद तो सुनी है हम जीतना बोल रहे हैं उतना सत्य है या नहीं यह बताएं बेटे आप दूसरों के लिए इतना करते हैं लेकिन पलटके आपको धन्यवाद भी प्राप्त नहीं होता है मेरे बेटे आज लक्षमी भी रूट गई है आपसे अपने भी रूट गए है आपसे मन भी स्थिर नहीं है आपका और शरीर की गती भी साथ नहीं दे रही है सभी तरब से निराशा के भाव आपको प्राप्त हो रहे हैं जिन्हें आप अपना मानते हैं वो इधोखा दे देता आपको है व्यापार के शेत्र में भी आपको सफलता प्राप्त नहीं हो रही बलकि कर्ज की स्थिती बन रही है बेटे मेरे और प्रश्न करें क्या पूछना चाह रहे थे क्योंकि उनको आप जो है विश्वास दे दे के ठक जाते हैं लेकिन वो विश्वास नहीं करते हैं आपके उपर क्योंकि वो उनका मन इस्थिर नहीं है स्वास्त भी उनका थोड़ा सा सीत संबंदी प्राब्लम्स रहती उनको इसलिए थोड़ा थोड़ा चिलड़ा पन भी रहता है उनके अंदर में लेकिन जब तक यह प्रशन्य चित नहीं होंगी तब तक आपका जो व्यापार है उसमें थोड़ा सा दिक्कते आएंगी, तो ये ग्राह लक्षमी कहलाती है, इनको प्रसंद चित रखना बड़ा जरूरी है, अतिया प्रसंद चित कैसे करूँ, माँ उनके माइक के में जाके रहने लगा, उसके बाद दो साल के बाद मैं इधर आगया, एक साल मेरे माँ के पास आगय क्या है, वो जो आपकी धर्म पतनी है ना, ये दोनों रूट रहे हैं मेरे बेटे आप से, और ये दोनों जब तक कवरेज में आपके नहीं रहेंगी, तब तक आपको सुख की अनुबूती नहीं हो सकती है, आप क्या करें, कि धन लक्षमी और ग्रह लक्षमी दोनों का सुखा आपको प्राप्त हो, और व्यापार में आपको ब्रद्धी हो, जॉब से जो पैमेंट मिल रही वो तो है, लेकिन अलग से आपका और बिजनेस भी होना चाहिए, तब जाके जीवन और भी अच्छा होता है, अपने परिवार में जड़ा लगर लगा रहा हूं, और मेरे से जो अन तीसरा व्यक्ती में से मिलना चाहता है, मेरी परिवार को दिश्वर करना चाह रहा है, उनको थोड़ा सांत करें, बस्वार भगवती की कृपा से संभा होगा, स्वयम भी कर्म करो, सब ठीक होगा, एक बन समय निकाल के माता के चरोणों में समर्पित हो वें और सारी प्रार्थ न रख दें, मैया सब ये कष्ट मेरे दूर करो, सुख प्रदान करो, तो फिर सब संभा होगा, ठीक है बेटे? जो मंदीर मिला उसके सेवा करूं उसे कर नहीं करते हैं? उनकी सेवा कर आता उनके बाद मुझे देगी है जोड़ाओं उस मंदीर से पारवती जी है बेटा हिर्दय में शीतल तक अवास होता है तो शीतला माता हिर्दय में शीतल बन करके और हमारी रक्षा करती है